हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका medicine review tips YouTube channel पर। आज हम इस वीडियो में Alcof d syrup के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले। Alcof d syrup का मुख्यतः उपयोग सूखी खांसी की समस्या दूर करने के लिए यूज किया जाता है। अल्पिक बायोटेक लिमिटेड का ये हंड्रेड एम एल का सिरप आपको मेडिकल स्टोर पर साठ रुपए में मिल जाएगा। दोस्तों, बताई गई कीमत समय के साथ कम या ज़्यादा हो सकती है। बात करते हैं सिरप में मौजूद कंटेंट के बारे में। Alcof d syrup में dextromethorphan hydrobromide ten M G, chlorpheniramine I P two M G, phenylephrine I P five M G यह कंटेंट समाविष्ट है। बात करते हैं सिरप के यूजेस के बारे में। डॉक्टर इसे किन किन समस्याओं में इस्तेमाल करते हैं। इस सिरप का उपयोग सूखी खांसी की समस्या दूर करने के लिए डॉक्टर यूज करते हैं। इसे सर्दी, जुकाम, नाक बहने की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर यूज करते हैं। इसे गले में खराश होने की समस्या, खांसी से गले में सूखापन या खराश होने की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं। सिरप का अन्य यूज जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क कर सकते हैं। आपके डॉक्टर उनके अनुभव से इस सिरप का इस्तेमाल अन्य समस्याओं को दूर करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। बात करते हैं सिरप के डोसेस के बारे में। आप अपनी समस्या अपने डॉक्टर को बताकर इस सिरप का dose उनसे निश्चित कर ले। वह एक व्यक्ति यानी एडल्ट ये सिरप पाँच एम एल दिन में दो से तीन बार अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ले सकते हैं। साइड इफेक्ट, इस सिरप के इस्तेमाल से होने वाले दुष्परिणाम। यदि आपको इस सिरप में मौजूद किसी कंटेंट से एलर्जी है तो आपको पता है कि कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि आपको पता है कि कुछ साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। इस सिरप के इस्तेमाल से आपको उल्टी, मितली, अपचन, दस्त, सुस्ती आना, सिर दर्द ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। प्रिकॉशन, इस सिरप को यूज करते समय सावधानियां। अगर आप पहले से ही कोई अन्य सिरप, मेडिसिन, टैबलेट ले रहे हो तो उसकी सूचना अपने डॉक्टर को अवश्य दे। इस वजह से इस सिरप का ड्रग इंटरेक्शन या ओवरडोज होने की संभावना कम होती है। इस सिरप को यूज करने से पहले इसे अच्छी तरह से शेक करें, इस सिरप को अच्छी तरह से हिलाएं और बाद में यूज करें। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और medicine review tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसिन रिव्यूज मिलते रहेंगे। Thank you for watching this video.